Welcome back बच्चों टू samjhosmartly. सो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं phylum cnidaria. Cnidaria लिखा तो ऐसे जाता है C N I D A R I A, but इसमें जो होगा वो सी साइलेंट होगा, ठीक है। तो नाइडेरियंस हम पढ़ेंगे, तो आपको जैसे जो करवाऊंगी वो आपने करना है, ठीक है। तो बच्चों जो ये आप नाइडेरियंस करोगे ना, इस फाइलम में जितना आपको करवा रही हूँ आपने इतना कर लेना है, इतना ही सफिशिएंट है आपके लिए, और आप समझ लोगे तो फिर ठीक रहेगा, ठीक है ना। तो जो आप जो फाइलम नाइडेरियंस है, नाइडेरियंस को coelentrata भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो नाइडेरियंस हमने क्यों बोला, क्योंकि जो ये नाइडोब्लास्ट होते हैं ना, अब ये देखो it derived from the cnidoblast. Cnidoblast क्या होते हैं, स्टिंगिंग सेल्स होते हैं क्या, ठीक है। उसको मैं आपको बाद में समझाऊंगी, बट आपने ये करना है कि नाइडोब्लास्ट की वजह से इसको नाइडेरियंस इसका नाम पड़ा, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसके अंदर मोस्टली कैसे होते हैं ये, ये होंगे मेरीन फॉर्म में, मेरीन होंगे, और आगे क्या होगी इसकी रेडियली सिमेट्री होगी जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। अब जो इसके बाद एक एक्सेप्शन है इसके अंदर जो कि आपको पता होनी चाहिए, वो है बाइलेटरल। बाइलेटरल सिमेट्री जो किसकी होगी, सी एनिमोन की होती है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद क्या आता है कि ये जो होंगे कैसे होते हैं, इसमें फॉर्म्स आती हैं। फॉर्म्स जैसे ससाइल हो गई, ठीक है। ससाइल का एग्जाम्पल क्या आ गया, ओबीलिया। फ्री लिविंग है जो है, फ्री स्विमिंग वाले, उसका एयूरेलिया फॉर्म हो गया। नेक्स्ट जो आ गया सॉलिटरी, सॉलिटरी का हो गया हाइड्रा। और जो कॉलोनियल फॉर्म होगी वो होगी फिजेलिया, जिसको क्या बोलते हैं, पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर भी बोलते हैं। अब इसका एक और एग्जाम्पल जैसे हम देखा जाता है तो उसमें आएगा कोरल्स। कोरल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, ये तो फॉर्म्स हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए थी, ठीक है। ससाइल हो गई, फ्री स्विमिंग हो गई, हाई सोलिटरी होगी, कॉलोनियल हो गई। नेक्स्ट इसके बाद है ये जो क्लासेस हैं, क्लासेस देखो, क्लासेस आपको पता होनी चाहिए। क्लासेस कौन कौन सी होंगी इसकी, एक होगी हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ, एंथोजोआ, उसके बाद क्यूबोजोआ। ये ये फाइव थोड़ी सी एक्स्ट्रा है जो कि क्लासेस आपको पता होनी चाहिए। हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ, एंथोजोआ, क्यूबो क्यूबोजोआ। अच्छा, अब जो आया जो फाइलम सिनाइडेरियंस के मैंने बोला आपको, ठीक है, इसके अंदर ये होगा क्या, हमने क्यों बोला इसे, जो पहले मैं बता रही थी कि हमने बोला इसे नाइडोब्लास्ट होते हैं। नाइडोब्लास्ट को क्या बोलते हैं, देखो जो नाइडोब्लास्ट होते हैं उनको नाइडोसिस्ट भी बोलते हैं। दोनों चीज़ें क्या है, ये दोनों सेम है, दोनों ही सेम है, ठीक है। दो नाम इसको इसलिए मैंने दोनों को लिखा क्योंकि कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि ये कौन सी चीज़ है। अब नाइडोब्लास्ट को क्या बोलेंगे, इसके अंदर होगा क्या, नाइडोब्लास्ट बोलूँ या नाइडोसिस्ट बोलूँ, इसके अंदर क्या होता है, निमेटोसिस्ट होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको पता होना चाहिए। निमेटोसिस्ट, निमेटोसिस्ट कैसे हो गए, इसके अंदर क्या होगा, जिसको क्यों बोलते हैं, ये बोलते हैं स्टिंगिंग कैप्सूल होते हैं। कहाँ पे प्रेजेंट होंगे, टेंटिकल्स में प्रेजेंट होते हैं, जो ऊपर टेंटिकल्स होंगे वहाँ पर ये प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो नाइडोब्लास्ट की वजह से नाइडेरियंस नाम पड़ा। उसके बाद नाइडोब्लास्ट और जो नाइडोसिस्ट होते हैं दोनों सेम है। अब इनके अंदर क्या होता है, निमेटोसिस्ट होता है। निमेटोसिस्ट को बोला जाता है स्टिंगिंग कैप्सूल। कहाँ प्रेजेंट होंगे ये, टेंटिकल्स में। अब निमेटोब्लास्ट, अब ये करते क्या है, ये करते हैं हाइपोटॉक्सिन रिलीज करते हैं, ठीक है। हाइपोटॉक्सिन जो रिलीज करेंगे वो क्या करता है, नर्वस ब्रेकडाउन करता है, मतलब कि जो दिमाग है वो ढंग से काम करना बंद कर देता है। अच्छा, अब ये हमने नर्वस ब्रेकडाउन वाला पढ़ लिया, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आगे नाइडेरियंस की बॉडी फॉर्म कैसी होगी। बॉडी फॉर्म होगी एक एडेम्सिया के टाइप से, मतलब कि एक पॉलिप फॉर्म होती है, एक होती है मेडूसा, ठीक है। एक होगी ये वाली पॉलिप फॉर्म, दूसरी होगी मेडूसा। जो पॉलिप होगी उसका एग्जाम्पल क्या है, that is Adamsia, और मेडूसा का एग्जाम्पल क्या है, ऑरेलिया। अच्छा, ये कैसी होती है, ये फिक्स्ड होगी, इसमें ए सेक्सुअल फेज है, और ये जो है ये ये कैसी होती है, ये अम्ब्रेला शेप होगी और ये सेक्सुअल फेज होती है और फ्री स्विमिंग होगा, ठीक है, फ्री स्विमिंग होती है ये। तो ये थोड़ी इसकी बॉडी फॉर्म है जो कि पता होनी चाहिए अभी। तो अभी फाइलम नाइडेरियंस का आपने क्या पढ़ा था कि मैरीन होंगे, एक इसमें एक्सेप्शन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is sea anemone, anthozoan, bilateral symmetry. Forms की बात करें तो sessile, free swimming, solitary, colonial form है। इंपॉर्टेंट क्लासेस इसकी हाइड्रोजोआ, स्काइफोजोआ, एंथोजोआ और क्यूबोजोआ। नाइडेरियंस की बॉडी फॉर्म पॉलिप होगी, मेडूसा, मेडूसे को आप ऐसे भी याद कर लो, देखो जैसे एम बनाया है ना, ये एम फॉर्म है, ठीक है, जैसे ये एम बन रहा है सोचो, तो वही है मेडूसा फॉर्म। अब कभी भूलोगे नहीं कि ये अम्ब्रेला शेप है तो फिर कैसी होगी ये, ये जो है मेडूसा की फॉर्म है, ठीक है। फ्री स्विमिंग होगी, ये फिक्स्ड होंगी पॉलिप वाली, वो एक जगह पे चिपके रहते हैं, फिक्स्ड होते हैं। अच्छा, अब एक और चीज़ आती है इसमें, जो एक ना मेटाजेनेसिस वर्ड है। मेटाजेनेसिस जो टर्म है वो किसके लिए यूज़ होती है, जो अल्टरेशन होगी ना किसके बीच में, पॉलिप और मेडूसा के बीच में जो अल्टरेशन होती है उसको हम क्या बोलते हैं, मेटाजेनेसिस उसको बोला जाता है। अच्छा, इसके एग्जाम्पल्स याद करने हैं तो आप कैसे करोगे, इसके एग्जाम्पल्स आप ऐसे याद करो कि जो ट्रिक बता रही हूँ, ओ पाजी मेरा है, ओ पाजी मेरा है मीन्स ओ से क्या हो गया ओबिलिया, पी से हो गया पिनेक्टुला फिजेलिया, ए से हो गया एडेम्सिया अयूरेलिया, ठीक है, जी से हो गया गोर्गोनिया एंड एम से हो गया मेनेंड्रिया। मेनेंड्रिया मीन्स जो जैसे हमारा दिमाग होता है ना उस टाइप का शेप होता है इसका, ठीक है। और एच से क्या हो गया आपका हाइड्रा। तो ओ पाजी मेरा है cnidaria, ओके, आपने ऐसे याद कर लेना है इसको। सो ये फिलहाल तो इस चीज़ को कर लो, ठीक है। नेक्स्ट जो है फिर वो नेक्स्ट मैं आपको बना के दे बना के दूंगी। अगर आपने इतना भी कर लिया ना, आपको बुक में से ज़्यादा रिवाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये बहुत ही कन्फाइंड चीज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि तुम लोग को पता होनी चाहिए। बच्चों अगर आपको ये समझ आया होगा तो मैं अब मैं फिर नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगी वो भी आपको समझ आ जाएगी। पोरीफेरा हम कर चुके हैं, नाइडेरियंस हो गई, ठीक है। अच्छा एक चीज़ आपसे बोलनी है कि आप लोग इसको अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना इस चैनल को, ठीक है। आप लोग को मैं बहुत ज़्यादा एक समराइज्ड फॉर्म में दे रही हूँ ये सब लिख के, ठीक है, जो कि जैसे स्कूल में कराते हैं वही सेम इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आप लोग को यहाँ पे मिलेगी और आपका टाइम भी सेव होगा, ठीक है। तो इसको ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना और हो सके तो इसको ज़रूर शेयर करो जिससे कि कुछ सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे, ठीक है। Thank you.